कथा सुनाओं हुँ दुरगे मैया और मैया काली की ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी कथा सुनाओं हुँ दुरगे मैया और मैया काली की ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी जब जब धर्ती पे भार परा है मैया ने अवतार लिया कभी काली बन कभी दूरगे बनकर दुष्टों का सन्हार किया सत युग कल युग त्रेता द्वापर सभी युगों में सहाई थी ध्यान लगा कर सुनोर भगतों कथा है अजब निराली सी ध्यान लगा कि सुनोर भगतों कथा है अजब निराली सी दुर्गे हो या काली मैया दुर्गे हो या दुर्गे हो या काली मैया दोनों तो बस एक है भगतन की वो जग दंबा है दुस्तों के लिए अनेक हैं मैं नहीं कहता वेद पुरान गाथा उनकी गाई थी ध्यान लगा कर सुनोर भगतों कथा है अजब निराली सी मेरे प्यारे सुरोतागन ये कथा उस समय की है जब पृत्वी वासी सुख्चैन से रह रहे थे उसे किसी प्रकार का भाय नहीं था वो निर्भाय होकर अपना जीवन गतीत कर रहे थे चारों तरप सांत का माहौल था तब महिसासूर का जन्म हुआ महिसासूर के जन्म होने से सभी देव लोग चिंतित हो उठे उन्होंने ब्रह्माजी से वरदान प्राप्त कर अपने को सर्व सक्तिमान वभगमान समझ बैठे और गमंड में चूर होकर नाना प्रकार के अध्याचार करने लगे महिसासूर का जन्म होते ही जग में हाहातार मचा इतने दिन सबसांत थे बैठे अब तो अत्याचार बढ़ा डर से थर थर कापन लागे सभी देव नर नारी सी ध्यान लगा कर सुनोर भगतों कथा है अजब निराली सी महिसासूर सब देवों को हरा कर इंद्र का इंद्रासन छील लिया और सब को सक्ति ही निकर के स्वर्ग लोग से बाहर निकाल दिया स्वर्ग छोर कर निकल परे सब स्वर्ग छोर कर निकल परे सब अपने ही इसहार से धर धर ठोकर खाने लगे असुरों के अत्याचार से अब तो कोई उपए न सूझे अब तो कोई उपए न सूझे असुरों को हराने की घ्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी महिसासुर को वरदान था कि उसे कुमारी कन्या के अलावा दुनिया में कोई नहीं मार सकता इसलिए उन्होंने कुमारी कन्याओं की हत्या करने लगा डर के मारे छुप गई कन्या अपने घर में बंद हुए घर से निकाल कर इन दुष्टों ने उन कन्याओं कवध किये आज कल में जो जन में बच्चे अपने मा की दुलारी थी ध्यान लगा कर सुनोर भगतों कथा है अजब निराली सी उनके अत्याचार से तंग आकर मा सक्ती ने दुरगा रूप में अवतार लिया दुरगा मा को सब देवों ने मिलकर अस्त्र सस्त्र परदान किये तथा अपनी अपनी शक्ती भी परदान की उसके बाद मादुरगा ने महिसासुर पर चरहाय कर दिया मादुरगा और महिसासुर ने खुब घमासान युद्ध हुआ अंत में उन्दुष्टों को मा ने बरी चपलता से वध किया अंत में उन दुष्टों को माने बरी चपलता से वद्ध किया जग के कल्यान करने है तू जग के कल्यान करने है तू दुर्गे रूप में आई थी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी महिसासुर के वद्ध के बाद सुमनिशुब का जन्म हुआ वे दोनों भी ब्रह्माजी से इक्छा मिर्टू का बरदान प्राप्त कर लिया लेकिन ब्रह्माजी ने कहा तुम दोनों ऐसी चीज की इक्छा न करना जो तुम्हे प्राप्त न हो सके नहीं तो वही तेरे मृत्यू का कारण बनेगा वह दोनों सोच लिया कि कोई भी ऐसी चीज़ की इक्षा नहीं करेंगे जो मिरे मिर्तू का कारण बनेगा तुम मुझे इस दोनिया में कोई नहीं मार सकेगा वो निर्भाय होकर अत्याचार करने लगे स्वर्ग लोग पर अधिकार कर लिया सब देवता लोग मादुरगा के पास जाकर विंती करने लगे हे मा तुने महिसासुल के वद्ध के उपरांग ये कहा था कि हे देवो जब कभी कभी तुम लोगों पर अपत्ति आवे तो मुझे याद कर लेना मैं उसका निवारन करूँगी मेरा जन दुष्टों का सनहार करने के लिए हुआ है अब हे माते हम लोगों पर क्रिपा कीजिए सुंभ निशुंभ के अत्याचार से बचाओ माता ने कहा अब तुम लोग चिंता मत करो अब मैं उन दुष्टों का नास करने के लिए जा रही हुआ सेर पे सवार होके सेरावाली उनके राज्य में आ गए गंद मारदन परवत के निकटमा आसन अपना जमा दिये धुमलो चन्य मा को देखा धुमलो चन्य मा को देखा पाउन का थर्राई हिसी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी माता के सुन्दर रूप को देखकर धुम्र लो चन्य बोले हे सुन्दरी तुम जैसी सुन्दर इस दुनिया में कोई नहीं है तुम हमाए समराथ सुम्र से साधी कर लो उन जैसा बलवान इस धर्ती पर कोई नहीं है तब माता ने हसकर कहा जो मुझे युद में हरा देगा मैं उन ही से साधी करूँगी ये हमारी प्रतिग्या है तब धुम्र लो चन्य ने कहा ये संदेश मैं अपने मालिक से जाकर अभी कहता हूँ संदेशा को सुनते है सुंभ अपने रत पे सवार हुए धुम्र लो चन्य को भी साथ में लेकर चलने को तैयार हुए दूर से देखा सुंदरी को तो सर उसका चकराई थी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतो कथा है अजब निराली सी सुंभ ने कहा ये भोली भाली लर्की हमसे क्या जितेगी इन सुंदरी को तो अभी हारा कर हम अपने घर ले चलेंगे तब धुम्रलोचन बोले नहीं महराज आपका गुरु महराज सुक्राचार्ज ने कहा था यदि कोई अजनवी इस राज में आये तो हमसे एक बार विचार मिमर्स करके ही कोई कडम उठाना सुम्र ने कहा ठीक है गुरु जी से भेट कर लेते हैं लेकिन साधी तो मैं इसी सुंदरी से करूँगा ये मेरा प्रण है जब ये दोनों गुरु सुक्राचार्ज के आश्रम ने पहुचे तो गुरु सुक्राचार्य वहाँ पर नहीं थे तब तब गुरु ग्रहस्पती ने सुक्राचारी का रूप धर कर बोले यदि तुम उस सुंदरी से साधी करना चाहते हो तो अत्ति उत्तम ये गुरु का वचन है तुम उससे साधी कर लो उसे युद में हरा दो और उससे साधी कर लो जिनसे राख्षा स्कुलवें संतान की उत्पती होगी हम बहुत प्रसंद हैं तुम सब जाओ और युद की तैयारी कर लो खुसी के मारे उछल परे वो अपने रत पे सवार हुए अब लानारी जान करके युद करने को तैयार हुए मुझसा बलवंत कोई न जग में क्या जितेगी नारी हिसी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली हिसी उसके बाद ध्यान लगा कि सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली हिसी उसके बाद धुम्रलोचन ने कहा महराज आप अभी मत जाईए मुझे जाने की आग्यां दीजिए मैं अभी उस सुंदरी को युद में हरा कर आपके समीप ले आता हूँ मुझे जाने की आग्यां दीजी धुम्रलोचन वहाँ से चल कर मादुरगा के पास पहुँचे धुम्रलोचन ने कहा ओ सुंदरी मेरा कहना मान लो उनके जैसा कोई न जग में तुम उनको पहचान लो शादी करके दुनिया बसा लो इसी में है चतुराई हिसी मादुरगा ने कहा तुम जान बचा कर यहां से चले जाओ और अपने मालिक को भेजो शी बात पर धुम्रलोचन माता से युद करने लगा मादुरगा ने उन्हें अगनी में जला कर हवा में उछाल दिया वे सुम्ब के आगे धर्ती पर जाकर गिरा सुम्ब ने कहा उस हरी में इतना दम जो धुम्रलोचन जैसे बलवान को इस परकार मारा मैं परतिज्या करता हूँ कि उसको युद में हरा कर साधी करूँगा अथवा उसकी कतल कर दूँगा तब चंड मुंड ने कहा नहीं महरा हम दोनों को जाने की आग्यां दीजिए उसे मैं हरा कर आपके चर्णों में हुकस्थित करूँगा वे दोनों वहां से चल दिये तम मादुरगा ने काली मा को परगट किया और उनसे कहा तुम चंड मुंड का राष्टा रोपो और उन दोनों का सीर काट करके अपने गले का मुंड माल बना लो मा काली ने बिलकुल आइसा ही किया और मादुरगा के पास पहुँची मादुरगा ने कहा आज से आपको लोग शामुंडा देवी के नाम से भी जानेंगे चंड मुंड के मरने के बाद रक्तवीज वहां से चल परे वो नर संधार करते हुए आ रहे थे माता काली वही पे उसी रास्टे पे खरी थी उन दोनों में युद होने लगा रक्तवीज से लरने लगी मा रक्तवीज से लरने लगी मा दोनों में खुब युद्ध हुआ रक्तवीज को लगी कटार खुंधरती पर गिर गया इतने रक्तवीज पैदा होंगे मा काली नहीं जानी थी ध्यान लगा गर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी माता काली क्रोध में आगववुला होकर कतल करने लगी जिससे अशंक रक्तवीज पैदा होने लगे यह देखकर देव लोग मादुर्गा के पास पहुँचे और साला हाल कह सुनाया मादुर्गा वहां से त्रंत चल परी और मा काली के पास पहुँची उन्होंने मा काली से कही तुम खपर में देख्यों का खून भरवर कर पीती जाओ और मैं उन्हों सब का कतल करती हूँ ध्यान रहे एक भी खून का बूंद धर्थी पर न दिरने पाए वे दोनों बिल्कुल वैसा ही किया ऐसा करने से रक्तवीज मारा गया रक्तवीज के मरने के बाद सुंभ और निसुंभ दोनों भाई सेना लेकर युद करने के लिए चल परे रास्ते मुनोंने मा काली को खरी देखी सुंभ ने कहा अरे ये तो वो इस्तरी नहीं है जिससे मैं साधी करना चाहता था मुझे तो उस सुंद्री से युद करना है उन्होंने अपने सेना पती से कहा तुम सब इस इस्तरी से युद करो और हम दोनों भाई उस इस्तरी के पास जाता हूं युद करने के लिए वे दोनों भाई उधर को चल परे इधर सेना पती और मा काली में युद होने लगा सेना पती और सारी सेना मा काली से लरने लगे वे दोनों भै मा दुरगा से युद करने को चल परे सेना पती और सारी सेना शेना पती और सारी सेना मा काली ने मारी ही थी ध्यान लगा कर सुनोरे भगतों कथा है अजब निराली सी उधर सुम्भ निसुम्भ और मादुरगा में भमाशान युद्ध होने लगा दोनों भय को मार गिराई मादुर्गा ने कतल किया सब देवतागन खुस हो कर सब देवतागन खुस हो हो कर फूलों की वहाँ वर्सा की ध्यान लगा कर सुनो रे भगतो कथा है अजब निराली सी ध्यान लगा के सुनो रे भगतो कथा है अजब निराली सी